Hello and welcome you all in our YouTube channel NAMDEV ACADEMY. स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल NAMDEV ACADEMY में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 18 सितंबर 2018 को जो रेलवे GROUP-D का पेपर हुआ है, जिसकी पहली पारी हुई है, उसमें रीजनिंग में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हुए हैं, इनकी यहाँ बात करेंगे। तो देख लेते हैं हम यहाँ पे एक एक चीज़ देख लेते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट कितने नंबर का है और रीजनिंग के अंदर कौन से टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं और किस टाइप के पूछे गए हैं। तो देखिए सबसे पहले हम बात करें तो यहाँ पे देखिए गणित है वो आ रहा है 25 नंबर का और रीजनिंग आ रहा है 30 नंबर का। फिर जनरल साइंस की बात करें तो जनरल साइंस से पूछे जा रहे हैं 25 क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस की बात करें तो इससे पूछे जा रहे हैं 20 क्वेश्चन जो कि 20 नंबर के हैं। अब जनरल अवेयरनेस की बात करें तो इसमें GK और करंट अफेयर दोनों के क्वेश्चन है। अब देखिए एक चीज़ देखिए, आप देख सकते हैं कि रीजनिंग में यहाँ सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं 30 क्वेश्चन। तो देखिए आज की जो पहली पारी हुई है 18 सितंबर 2018 की जो रेलवे GROUP-D की पहली पारी हुई है उसमें देखिए रक्त संबंध जो चैप्टर है इससे एक से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं और सिलोगिज्म है जिसे हिंदी में कहते हैं कथन निष्कर्ष, तो इससे दो से तीन प्रश्न पूछे गए हैं। एनालॉगी से दो से तीन प्रश्न पूछे गए हैं, घड़ी से एक से दो प्रश्न पूछे गए हैं और दिशा डायरेक्शन जिसे कहते हैं इससे भी एक से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। फिर बात करते हैं जल और जो दर्पण प्रतिबिंब है इससे भी एक से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। और जो अजम्पशन और स्टेटमेंट है जिसे हिंदी में कहते हैं कथन एवं पूर्ण धारणा है, तो इससे भी पाँच से छह प्रश्न पूछे गए हैं। गाइस देखिए इससे इस टॉपिक से सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे गए हैं, तो इसको अच्छे से कर लीजिएगा ताकि जिनका भी पेपर आगे आने वाली जो दिनों में है उनको काफी ज्यादा बेनिफिट इससे मिल पाए। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है ऑड वन आउट से, जिसमें क्या है कि भाई जैसे चार ऑप्शन दिए रहेंगे तो उनमें से तीन में तो एक ही ऑप्शन चल, एक ही लॉजिक चलेगा और एक ऑप्शन अलग होगा जिसमें अलग ऑप्शन चलेगा, तो वही ऑड हो जाएगा। तो यहाँ पे हिंदी में कहें इसको विषम जिसे छांटना कहते हैं, विषम छांटना, ठीक है। अब फिर जो नेक्स्ट पूछा गया कोडिंग डिकोडिंग से भी पूछे जा रहे हैं, कोडिंग डिकोडिंग से भी देखिए एक से दो प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और नंबर सीरीज जिसे हिंदी में कहते हैं श्रृंखला, इससे भी दो प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और जो वेन आरेख है इससे भी दो प्रश्न पूछे जा रहे हैं, एक से दो प्रश्न। और मैथ-, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है इससे देखिए पांच प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अब इनमें क्या होता है देखिए, इनमें ये होता है कि हो सकता है मैथमेटिकल कैलकुलेशन में वो आपको भी किसी भी प्रकार का एनालॉगी टाइप में कुछ करके दे दे या फिर कोडिंग डिकोडिंग के फॉर्म में दे दे, या फिर मेन तो देखो, अ, मैथमेटिकल ऑपरेशन में क्या होता है कि जैसे कोई भी कैलकुलेशन दे देंगे, ठीक है, और उस कैलकुलेशन जैसे कि यहाँ अपन मान ले कि पंद्रह प्लस आठ भाग चार गुणा दो माइनस एक, इस तरह से ये इक्वेशन मान ली। अब मैथमेटिकल कैलकुलेशन में क्या होता है कि वो आपको क्वेश्चन में देगा कि भाई प्लस का मतलब तो है भाग और भाग का मतलब है बाकी, और गुणा का मतलब है जोड़, ठीक है। इस तरह से गुणा का मतलब है जोड़, तो इस तरह से वो ये सिंबल्स जो है इनका दे देगा कि भाई कौन से सिंबल को क्या कहा गया है, तो उसी अकॉर्डिंग हमको यहाँ जो ये दिए हुए हैं इनमें ये सिंबल रख देंगे। अब जैसे यहाँ पे दे दिया कि भाई प्लस को वो कह रहा है भाग, तो यहाँ पे हम रखेंगे सॉल्व करते टाइम, हल करेंगे जब प्रश्न को तब हम यहाँ पे रख देंगे भाग का चिन्ह, और भाग को वो कह रहा है माइनस, तो यहाँ पे रख देंगे माइनस। इस प्रकार हम रख के और इसको हल कर देंगे तो हमारा उत्तर निकल जाएगा। तो इस प्रकार के होते हैं ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन वाले प्रश्न। अब अगला क्वेश्चन है वो है फिगर काउंटिंग का। तो फिगर काउंटिंग का हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है एक प्रश्न, और फिर कैलेंडर की बात करें तो कैलेंडर से पूछे जा रहे हैं दो प्रश्न। तो अब देख लेते हैं किस टाइप के प्रश्न, जो जो कुछ क्वेश्चन हमें यहाँ मिले उनको यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो सबसे पहले यहाँ हमें दे रखा है कैलेंडर का प्रश्न। हमें एक तारीख दे रखी है 21 जनवरी 1988, यानी कि 21 जनवरी 1988 ये तारीख दे रखी है। तो जो ये 21 जनवरी 1988 है इसको कौन सा दिन होगा ये हमसे पूछा है। तो देखिए इसके लिए क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, बहुत आसान है, बस एक सूत्र है और उस सूत्र में अपन मान रख देंगे सभी वैल्यूज का। देखो सूत्र क्या है, सूत्र है हमारा कि डेट यानी कि तारीख, जो डेट जो दे रखी है वो, फिर डेट को HINDI में कह देंगे तारीख, उसके बाद हम क्या करेंगे मंथ कोड, महीने का कोड, ठीक है, महीने का कोड, और उसके बाद जो साल दे रखी है वो, और उसके बाद लीप वर्ष, ठीक है, ये करके इनको जोड़ के और इनमें भाग दे देंगे सात का। अब देखो वैल्यू रख लेते हैं फटाफट। देखो तारीख क्या दे रखी है, इक्कीस तारीख दे रखी है, तो यहाँ इक्कीस लिख लूँ मैं। अब बताओ महीने का कोड, तो जनवरी का जो कोड होता है, जनवरी का ये पूरा लीप वर्ष है, लीप वर्ष के लिए जो जनवरी का कोड होता है वो होता है जीरो होता है। और देखिए फिर दे रखा है हमको वर्ष, वर्ष यहाँ देना है तो यहाँ वर्ष लिख सकते हैं हम अट्ठासी, तो अट्ठासी लिख दिया। और फिर लीप वर्ष, तो लीप वर्ष मैंने निकालना सिखा रखा है। आप हमारे यूट्यूब चैनल NAMDEV ACADEMY है, इसके यूट्यूब चैनल के जो प्लेलिस्ट है उसमें जाकर रीजनिंग का देख सकते हैं, उसमें ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो देखिए यहाँ पे लीप वर्ष हम कैसे निकालेंगे, जो लास्ट का ये वर्ष में ये 88 दे रखा है इसको चार से भाग दे देंगे, चार से भाग दे दिया, यहाँ पूरा चला गया 22 बार, तो ये जो 22 है ये क्या हो गई, लीप वर्ष हो गई। अब ये लीप वर्ष हो गई तो अब हमें क्या करना है, सूत्र हमारा ये है कि तारीख, तारीख के बाद हमको महीने का कोड प्लस साल फिर प्लस लीप वर्ष और भाग दे देना है इसमें सा, सात का। तो देखिए हमने लिख ली, तारीख भी लिख ली, महीने का कोड भी लिख दिया और साल भी लिख ली और लीप वर्ष भी लिख ली। अब इसमें दे देंगे सात का भाग दे देंगे। तो देखिए जब मैंने इनको जोड़ा तो मेरे को मिला 130 और 130 में दे देंगे सात का भाग, ठीक है। अब मैंने 130 में जब सात का भाग दिया तो शेष बचा चार, कितना बचा चार। तो मैंने देखा कि 130 के अंदर जब मैं सात का भाग दे रही हूँ तो चार शेष बच गया, तो ये चार ही मेरा आंसर हो जाएगा। अब ये चार कौन से दिन का नाम है, तो देखो चार है, ये कोड है थर्सडे का, जिसे HINDI में हम कहेंगे गुरुवार। तो 21 जनवरी 1988 को वार होगा गुरुवार होगा। अब देखिए कैसे होगा, वारों की बात करें तो जीरो एक दो तीन चार मतलब ऐसे चलते रहेंगे। तो यहाँ हो जाएगा संडे रविवार हो जाएगा, फिर हो जाएगा सोमवार हो जाएगा, फिर उसके बाद ट्यूसडे हो जाएगा मंगलवार, फिर बुधवार, इसी प्रकार ये चलते रहेंगे, ठीक है। तो हमने देखा फोर्थ, देखो यहाँ बुधवार हो रहा है और चौथे दिन पे हो रहा है गुरुवार, तो हमारे चार ही शेष बचे थे और चौथे दिन हमारा उत्तर क्या हो गया, गुरुवार हो गया इसका उत्तर। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है ये मिरर इमेज का पूछा गया था। और देखिए मिरर इमेज का जो क्वेश्चन पूछा गया था वो इस प्रकार पूछा गया था कि एक हमें इमेज दे रखी है, आकृति दे रखी है और उसमें कोई भी किसी भी टाइप की एक इमेज बना रखी है और हमसे पूछा है कि इसकी मिरर इमेज कैसी हो, क्या होगी। अब जैसे मैंने एग्जाम्पल के तौर पे ये ले लिया है, अब बताओ इसकी मिरर इमेज क्या होगी, यानी कि दर्पण प्रतिबिंब क्या होगी। तो देखो दर्पण प्रतिबिंब में क्या होता है, बस जो भी आकृति दे रखी है उसका जस्ट उल्टा हो जाता है। तो इस मुंह एरो का मुंह इधर की साइड है तो हम इसको उल्टा कर देंगे इस प्रकार, और ये लाइन तो ऐसी की ऐसी ही रहेगी। तो ये हमारा इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमें देखना है कि ये इनके अंदर से ऑड हमें छांटना है। अब यहाँ देखिए इकतीस दे रखा है, क्या इकतीस किसी से पूरी तरह से विभाजित हो रहा है क्या? नहीं हो रहा। इकतालीस भी नहीं हो रहा और इकसठ भी नहीं हो रहा, लेकिन ये इक्यावन हो रहा है। अब ये देखिए इक्यावन किससे हो रहा है, इक्यावन को हमने देखा तीन से हो रहा है, ठीक है, और तीन से हो रहा है तो कितनी बार चला गया, ये देखिए सत्रह बार पूरा पूरा ये कट रहा है तीन से, तो तीन से पूरी तरह ये विभाजित हो रहा है, तो यही हमारा ओड हो जाएगा। तो क्या उत्तर हो जाएगा, इक्यावन यहाँ हमारा उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न दे रखा है दिशा का दे रखा है, डायरेक्शन का। अब यहाँ पे कह रहे हैं कि एक पर्सन है, एक व्यक्ति है जिसका नाम है श्याम, और वो चलता है उत्तर की ओर चलता है सात किलोमीटर। अब यहाँ देखिए उत्तर किधर की साइड है, यहाँ पे तो ईस्ट है, इधर चलेगा तो ईस्ट में, इधर चलेगा तो वेस्ट में, नीचे की ओर चलेगा तो साउथ में, और ऊपर की ओर चलेगा तो नॉर्थ में। अब वो कह रहा है कि दक, उत्तर की ओर, उत्तर की ओर चल रहा है सात किलोमीटर, तो चलो ऊपर की ओर चलेगा ये। तो देखिए यहाँ से ये ऊपर की ओर चला कितने किलोमीटर, सात किलोमीटर। अब कह रहा है कि फिर वो ऊपर के मतलब सात किलोमीटर चल के वो अपने राइट साइड मुड़ जाता है, दाईं साइड मुड़ जाता है, तो दायां इसका ये हो जाएगा, और दाईं साइड मुड़कर कितना चलता है, तीन किलोमीटर चलता है, तीन किलोमीटर चलता है। अब उसके बाद में वो वापस से क्या करेगा, अपने दाएं मुड़ जाएगा। तो यहाँ से जो इसका दायां होगा वो नीचे की ओर होगा, तो नीचे की ओर ये सात किलोमीटर चल के, यानी सात किलोमीटर यानी कि इसके बराबर सात किलोमीटर चल के ये रुक गया। तो अब हमें बताना है कि इसका जो मुंह है वो कौन सी दिशा में है। तो देख सकते हैं ये नीचे की ओर चल रहा है, और ये नीचे की ओर कौन सी दिशा है, इधर की साइड साउथ यानी दक्षिण। तो क्या उत्तर हो जाएगा, इसका हो जाएगा दक्षिण हो जाएगा। तो देखिए इस प्रकार का प्रश्न भी पूछा जा रहा है। गाइस एक चीज का ध्यान दीजिएगा कि देखिए डाटा सेम नहीं होगा, क्योंकि आपसे ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस हैं, अपन किसी से भी पूछेंगे कि भाई रीजनिंग में किस प्रकार के क्वेश्चंस आए तो वो हमें सिर्फ पैटर्न बता सकते हैं कि इस पैटर्न के इस टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं, एग्जैक्ट डाटा कोई नहीं बता सकता है। तो चलो देख लेते हैं हम क्या पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछा गया है कथन निष्कर्ष से। तो देखो हमको कथन जो दे रखा है वो दे रखा है, यहाँ कथन का हम डायग्राम बना लेते हैं। कथन क्या कह रहा है, कथन कह रहा है ऑल ए आर बी, कि सारे के सारे जो ए हैं वो बी हैं, तो ले लिया सारे के सारे ए हैं वो बी हो गए। अब उसके बाद अगला कह रहा है कि कुछ बी सी है, तो कुछ बी का कुछ हिस्सा ले ले और सी बना दिया। फिर अगला कह रहा है कि कुछ सी डी है, तो ये देख ले कुछ सी डी है, ये बन गया चित्र बन गया। अब हम देख लेते हैं निष्कर्ष चेक कर लेते हैं कौन सा इसका सही आंसर होगा। तो पहला जो निष्कर्ष है वो दे रख कह रहा है कि सम ए आर डी, कुछ ए है वो डी है। अब मुझे बताओ ए कहाँ पे है, देखो ए तो ये रहा और डी ये रहा, बहुत दूर दूर है और ये एक दूसरे से कनेक्ट भी नहीं हो रहे, टच भी नहीं हो रहे, तो इनके बीच में हमें नहीं पता है कि कैसा संबंध होगा, तो इसलिए हम इसको क्या करेंगे, डाउट में मान लेंगे। हमें नहीं पता, हम कुछ नहीं कह सकते कि ये सही होगा कि गलत होगा, ये सब कुछ बाद में डिसाइड होगा कि ये सही होगा या गलत होगा, पर अभी तो हम डाउट मान लेते हैं। अब अगला हमसे जो निष्कर्ष पूछा है वो पूछा है सम बी आर सी, कुछ जो बी है वो सी है, तो देखते हैं कुछ बी, बी ये रही और ये जो बी का ये हिस्सा है ये सी है, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि इसमें सेकंड वाला तो सही हो जाएगा। और जब डाउट के केस में अगर एक अकेला डाउट में होता है तो वो हमेशा गलत होता है, तो पहला गलत हो जाएगा और इसमें दूसरा जो है सही हो जाएगा, तो उत्तर क्या हो जाएगा, सेकंड सही। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार पूछा गया है कि इनमें से हमें ऑड बताना है, विषम बताना है, विषम छांटना है। तो विषम की बात करें तो यहाँ देखिए 125 दे रखा है और ये 125 ये 5 का क्यूब है, फिर दे रखा है 1728 दे रखा है जो कि 12 का क्यूब है, और फिर दे रखा है 512, 512 ये 8 का क्यूब है, लेकिन ये जो 1321 है ये किसी का भी क्यूब नहीं है, तो आंसर यही हो जाएगा डी वाला। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमसे पूछा है, ये एनालॉगी का प्रश्न है और हमसे पूछा है कि देखो यहाँ पे 5 है और 5 के बाद यहाँ पे 130 आ गया है, तो इसी प्रकार ये कह रहा है कि यहाँ पे 6 है तो यहाँ पे क्या आएगा यहाँ पे, तो देखिए एनालॉगी में क्या होता है, जो कॉन्सेप्ट यहाँ चलेगा वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे चलेगा। ठीक है, तो हम देखते हैं ये 5 से 130 कैसे आया। तो देखो 5 का क्यूब क्या होता है, 5 का क्यूब होता है 125 और 125 में जब 5 जोड़ देंगे तो क्या उत्तर आ जाएगा, 130 उत्तर आ जाएगा, तो ये 130 आ गया। तो इसी प्रकार यहाँ पे कर लेते हैं, यहाँ पे हम करेंगे 6 का क्यूब, 6 का क्यूब कर लेंगे। देखो ये तो हमने कर लिया कि 5 का, 5 का हमने क्यूब किया 125 और इसमें जोड़ दिए पाँच और, तो 130 मिल गया। अब इसी तरह यहाँ कर लेते हैं छः का क्यूब प्लस छः। अब छः का क्यूब कितना होता है गाइस, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो अगर मैं बात करती हूँ छः के क्यूब की, अगर मैं बात करूँ तो छः का जो क्यूब होता है वो होता है 216 होता है। तो यहाँ मैं 216 लिख दूंगी और प्लस में छः, तो उत्तर कितना आ जाएगा 222। ये हमारा उत्तर है कि यहाँ पे आएगा 222। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न पूछा है आकृति वाला, आकृति गिनने वाला प्रश्न है और प्रश्न कह रहा है कि जो नीचे आपको चित्र दिया हुआ है उस चित्र में कितने त्रिभुज हैं, ये हमारा प्रश्न है। तो यहाँ देखिए जो फिगर दे रखा है वो कुछ इस प्रकार दे रखा है। तो मैंने जब ये फिगर काउंटिंग का टॉपिक पढ़ाया था तब मैंने बताया था कि यहाँ देखिए बड़ा जो त्रिभुज है वो कितना है, तो बड़ा मैंने देखा एक ही है। अब यहाँ देखिए इसके अंदर पार्ट कितने हो रहे हैं, तो देखो मैं लिख रही हूँ एक दो तीन चार पाँच छः, छः पार्ट हुए, तो छः को मैंने यहाँ यूं का यूं रख दिया, तो टोटल कितने हो गए सोलह, तो सोलह हमारा इसका उत्तर है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमसे पूछा गया है कि यहाँ एक हमको सीरीज दे रखी है और आगे जो अल्फाबेटिकल सीरीज दे रखी है, अब हमसे पूछा है यहाँ पे क्या आएगा, तो इसके लिए हमें पहचानना पड़ेगा। देखिए यहाँ देखिए बी से डी आया और बी का कोड कितना है, बी का नंबर होता है दो होता है, और जो बी का हमने देख ली, बी की जो नंबरिंग होती है वो कितनी होती है, दो होती है, डी की चार होती है और एफ की एफ की कितनी होती है, एफ की छः होती है। तो हमने क्या देखा कि दो दो जुड़ रहा है, इनमें क्या हो रहा है, दो दो जुड़ रहा है, तो ये हमने देख लिया। अब बाकी इनमें तो देखो दो दो जुड़ रहा है, जब दो जुड़ रहा है तो छः, छः की नंबरिंग एफ है, एफ की नंबरिंग है छः, और छः में जब मैं दो और जोड़ दूंगी तो क्या मिलेगा आठ, और आठवें नंबर पे क्या पड़ता है एच। ठीक है, इसी प्रकार आगे देख लेते हैं। देखो टी है, टी से क्या मिला आर, और टी की बात करें तो टी की नंबरिंग कितनी है, टी की नंबरिंग है बीस, कितनी है बीस, बीस है टी की नंबरिंग, और आर की कितनी होती है, आर की होती है अट्ठारह। तो जो ये इन वाले में क्या हो रहे हैं, जो सेकंड जो सेकंड जो अल्फाबेट्स हैं, सेकंड जो अक्षर है उनमें कम हो रहे हैं दो दो। तो देखिए बीस से अट्ठारह हुआ, अब उसके बाद अट्ठारह से पी, पी का कितना होता है सोलह, अट्ठारह से सोलह हो गया। अब सोलह से कितना होएगा, सोलह से दो कम कर देंगे तो चौदह हो जाएगा, और चौदह किसका है कोड, चौदह है एन का, तो क्या उत्तर आ जाएगा, एच एन उत्तर आ जाएगा। एक बार फिर से देख लीजिएगा क्या दे रखा है हमको, बी टी दे रखा है, फिर हमको डी आर दे रखा है, फिर हमको एफ वी दे रखा है। अब आगे पूछा आगे क्या होगा, तो हमने देखा इनका कोड लिख लेते हैं फटाफट से। यहाँ बी का दो होता है, यहाँ चार होता है, डी का इसका छः होता है। तो हमने ये देख लिया कि इनके बीच में दो दो जुड़ रहे हैं, दो दो जुड़ रहे हैं। फिर हमने यहाँ देखा टी का कितना होता है बीस होता है, आर का कितना होता है अट्ठारह होता है, और इसका कितना होता है, इसका होता है पी का सोलह। तो यहाँ हमने देखा कि दो दो कम हो रहे हैं, दो दो कम हो रहे हैं, तो अब सोलह में से दो कम होंगे तो कितने आ जाएंगे, सोलह में से दो कम होंगे तो चौदह, और यहाँ पे यहाँ नीचे वाले में इनमें दो दो जुड़ रहे थे, तो जब छः में दो जुड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आठ, तो आठ और सोलह हमारा उत्तर आएगा। सोलह नहीं सॉरी चौदह, क्योंकि सोलह में से दो कम हो जाएंगे तो चौदह। तो अब देखो उत्तर क्या है, आठ और चौदह, और आठ को आठ किसका नंबर है, आठ है एच का, और चौदह किसका है, एन का, तो एच एन उत्तर हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ समझ में आ गया होगा, क्योंकि कुछ भी नहीं किया है, इधर तो दो दो जोड़ दिया है और यहाँ ऊपर की साइड से दो दो घटा दिया है, बस इतना सा काम किया है हमने, ठीक है। फिर उत्तर आ गया एच एन। तो आज के वीडियो में गाइस ये इतना ही। तो ये थे हमारे फर्स्ट शिफ्ट, शिफ्ट के प्रश्न। तो गाइस अगर पसंद आया हो वीडियो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और जितना हो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल NAMDEV ACADEMY को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.